दोस्तों, इस video के अंदर हम लोग दो प्रिंटर के बीच में कंपैरिजन करने वाले हैं और ये कंपैरिजन इसलिए जरूरी है कि दोनों ही अलग-अलग ब्रांड के हैं, दोनों के फीचर लगभग लगभग मिलते जुलते रहते हैं, दोनों के प्राइसेस भी लगभग लगभग मिलते जुलते रहते हैं, इसीलिए हमेशा कंफ्यूजन बना रहता है कि हमें इन दोनों में से कौन सा प्रिंटर बाय करना चाहिए। जिनके अंदर से एक है एप्सन का इको टैंक एल बत्तीस पचास वाईफाई वाला ये भी है, और दूसरा जो है वो है ब्रदर का डीसीपी टी पाँच सौ पच्चीस डब्ल्यू, ये भी वाईफाई वाला ही है। दोनों ही वाईफाई वाले प्रिंटर हैं और दोनों के प्राइस लगभग सेम रहते हैं, थोड़ा मोड़ा डिफरेंसेस देखने को मिलेगा। थोड़े मोड़े का मतलब करीब करीब 1000 से 1500 के बीच में जो है हमेशा डिफरेंसेस रहता है। ब्रदर का जो प्रिंटर है एप्सन के प्रिंटर से जो ब्रदर का प्रिंटर है ये हमेशा हजार पंद्रह सौ कई बार दो हजार सस्ता मिलता है। लेकिन उस सस्ते में क्या क्वालिटी का डिफरेंसेस हो जाता है, क्या डिफरेंसेस आते हैं, उन सब के बारे में हम लोग इस video के अंदर समझेंगे, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर आप एक इंक टैंक प्रिंटर खरीदने जा रहे हैं तो। इसे समझने के लिए इस video को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी सारी नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो को प्लीज लाइक करें, ये वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है। आइए दोस्तों हम बात करते हैं, समझते हैं। सबसे पहले समानता की अगर हम बात करें तो दोनों ही प्रिंट कॉपी स्कैन करने वाले हैं, दोनों ही बिल्कुल भी सेम है। पेपर सपोर्ट भी दोनों में ही बिल्कुल भी सेम है। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोनों ही वाईफाई वाले प्रिंटर हैं, यूएसबी एंड ऐप से जो है कनेक्ट होने वाले हैं दोनों ही प्रिंटर। बाकी अगर ऑपरेटिंग की अगर हम बात करें तो एप्सन के अंदर जो है आपको बटन से ही ऑपरेट करने के लिए मिलेगा, कुछ इंडिकेटर्स लाइट्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगी। लेकिन वहीं पर Brother DCP T पाँच सौ पच्चीस डब्ल्यू के अंदर जो है आपको 1.8 इंच का जो है एलसीडी डिस्प्ले मिल जाएगी, सिंगल लाइन की, जो सिंगल लाइन लिख करके देती है, जो कि प्रिंटर के अंदर जितने भी फीचर्स हमें यूज करना है उसके लिए एनफ है। इसके अलावा हमें जरूरत भी नहीं पड़ेगी इस प्रिंटर को यूज करने के लिए, ये एक प्लस पॉइंट है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात यह है कि आप फोटोकॉपी के दौरान ब्रदर प्रिंटर के अंदर जो है आप जूम कर सकते हैं, यानी कि कोई भी फोटोकॉपी को आप इनलार्ज कर सकते हैं और रिड्यूस कर सकते हैं। ये फैसिलिटी जो है ब्रदर के इस प्रिंटर के अंदर है, जो कि बहुत ही खास बात है। यानी कि अगर हम फैसिलिटीज की बात करें तो इसके अंदर बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाती है एलसीडी के साथ में। बाकी अगर हम कलर्स की बात करें तो दोनों ही कलर हैं, दोनों के अंदर चार जो है कलर डलते हैं, ब्लैक, सियान, येलो, मेजेंटा, दोनों के अंदर ही बिल्कुल भी सेम है। प्रिंट स्पीड की अगर हम बात करें तो एप्सन आपको देता है 33 पेज पर मिनट की स्पीड ब्लैक एंड व्हाइट में और 15 पेज पर मिनट की जो है कलर में देता है। और वहीं पर जो है ब्रदर का जो प्रिंटर है वो 30 page per minute black and white में देता है और 12 पेज पर मिनट जो है कलर में देता है। तो यहां पर स्पीड थोड़ी सी आपको कम देखने को मिलेगी। बाकी ब्रदर के अंदर जो है डिस्प्ले होने की वजह से 99 पेज जो है आप कॉपी के लिए आप ऑर्डर दे सकते हैं, उतना पेज करेगा। इसके अंदर भी बटन से आते हैं कितने, उसमें थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन है क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली देखा नहीं है और बाकी कहीं पर मेंशन नहीं किया हुआ है।
बाकी अगर प्रिंट कॉस्ट की अगर हम बात करें तो सेवन पैसा यानी कि जो एप्सन का है वो सेवन पैसा ब्लैक एंड व्हाइट में आएगा और अट्ठारह पैसा जो है कलर में आएगा। और वहीं पर जो है प्रैक्टिकली जिन लोगों ने देखा है ब्रदर के अंदर बारह पैसा ब्लैक एंड व्हाइट में निकल करके आता है और साठ पैसा जो है कलर में निकल करके आता है। पेज सपोर्ट की अगर हम बात करें तो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा इतने सारे पेज को जो है दोनों ही दोनों प्रिंटर जो है सपोर्ट करने वाले हैं, इसलिए यहां पर आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इस लेवल के जितने सारे प्रिंटर होते हैं वो सारे के सारे जो पेज को जो है सपोर्ट कर लेते हैं। उसके अलावा जो सबसे बड़ा डिफरेंसेस है वो है ट्रे का। जो एप्सन के अंदर है वो 100 सीट जो है इनपुट में लेगा और आउटपुट में जो है 30 सीट तक रख सकते हैं। और वहीं पर ब्रदर के अंदर सबसे अच्छी बात यह होती है कि इसका ट्रे बॉक्स होता है, नीचे जो ट्रे होती है उसके अंदर 150 पेज रख सकते हैं, 150 पेज रख सकते हैं। ये सबसे अच्छा हमें लगता है क्योंकि उसके अंदर रखा हुआ है, कुछ भी अलग से पेज आपको डालने की जरूरत नहीं होती है। आउटपुट में 50 पेज तक रख सकते हैं और एक बैक साइड में अलग से जो मल्टीपर्पज जो ट्रे होता है उसमें 80 सीट तक आप इसके अंदर रख पाएंगे। तो ट्रे के मामले में ब्रदर का जो प्रिंटर है वो मुझे बहुत ही खासा पसंद आता है क्योंकि जो इनका ट्रे जो बॉक्स है वो बहुत अच्छा लगता है, उसके अंदर आप रख करके भूल जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, जब वो खत्म होगा तो आपकी जरूरत पड़ती है, वो बहुत अच्छा लगता है। पेज यील्ड की अगर हम बात करें तो एप्सन के अंदर जो टैंक का जो साइज है उसके अंदर ब्लैक का साइज थोड़ा सा छोटा है कलर वाले से, क्योंकि इसके अंदर ब्लैक एंड व्हाइट अगर प्रिंट करते हैं तो 4500 पेज आएगा एक बार के रिफिलिंग में, और कलर अगर आप करते हैं तो 7500 पेज पर कलर जो है ये प्रिंट करके देगा। ये इसके अंदर जो है थोड़ा सा कमी है अगर हम ब्रदर के हिसाब से देखें तो। ब्रदर प्रिंटर के अंदर जो ब्लैक का जो टैंक है ये काफी बड़ा है, यानी इसको स्पेशली फोटोकॉपी ज्यादा निकालने के माध्यम से बनाया हुआ है। और वहीं एप्सन जो है इसमें कलर ज्यादा अगर मात्रा में निकालना है तो एप्सन बेहतर यहां पर परफॉर्मेंस दे सकता है, क्योंकि यहां पर ब्रदर की बात करें तो इसका टैंक ब्लैक एंड व्हाइट का जो ब्लैक इंक डल रहा है वो काफी ज्यादा बड़ा है, 7500 पेज निकालेगा। और वहीं पर जो कलर हैं वो थोड़े थोड़े छोटे हैं एप्सन के कंपैरिजन में। यहां पर 5000 पेज जो है एक एक कलर से आप निकाल पाएंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो यहां पर पेज यील्ड में ब्लैक एंड व्हाइट अगर देखा जाए तो ब्रदर के अंदर फोटोकॉपी के लिए काफी बेहतर हो सकता है। उसके बाद रेजोल्यूशन की बात करें तो दोनों का ही रेजोल्यूशन सेम है, सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई का रेजोल्यूशन दोनों के अंदर मिल जाता है। बाकी ओवरऑल प्रिंटर की वेट की अगर हम बात करें तो एप्सन जो है अप्रोक्स 5.6 केजी के अंदर आ रहा है और वहीं पर ब्रदर जो है 7.3 केजी के अंदर आएगा। 7.3 केजी बहुत भारी वेट है, यानी कि एप्सन से जो ब्रदर का प्रिंटर है वो काफी भारी है। उसके बाद वारंटी की अगर हम बात करें तो दोनों का ही सेम है, 1 ईयर वारंटी या फिर 30,000 पेज की आपकी जो है वारंटी मिलती है। 30,000 पेज हो गए, वारंटी खत्म हो जाएगी। तो इस तरीके से आपने इसका दोनों के अंदर जो है मेजर डिफरेंसेस आपको देखने को मिला और आप समझ गए होंगे कि दोनों में क्या अंतर है। अब हम बात करें फाइनल की कि आखिर में हमें लेना कौन सा चाहिए। तो अभी फिलहाल फीचर वाइज अगर हम देखें तो ब्रदर प्रिंटर काफी बेहतर नजर आ रहा है एप्सन से, क्योंकि इसके अंदर जो फोटोकॉपी से रिलेटेड जो एक्स्ट्रा फीचर दिए हुए हैं वो काफी बेहतरीन हैं, जो कि हमें फोटोकॉपी पे हमेशा यूज होते हैं। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें फाइनल देने की कि हमें कौन सा बाय करना चाहिए, तो ब्रदर के प्रिंटर पिछले जो वर्जन रहे हैं टी दो सौ बीस वगैरह, उन सब के अंदर एक प्रॉब्लम रही है कि लगातार अगर हमें एक से ज्यादा फोटोकॉपी करनी है अलग-अलग, अलग-अलग बारी-बारी से अगर हमें निकाल करके दूसरा और फिर तीसरा अगर करना है, तो उसके अंदर एक प्रॉब्लम आती रही है कि एक को जब हम फोटोकॉपी करते हैं, दूसरा के लिए जब हम ऑर्डर देंगे तो एक फोटोकॉपी करने के बाद ये फिर लगेगा अपना सेटिंग वेटिंग करने, कार्ट्रिज चला जाएगा, खटर पटर करना स्टार्ट कर देगा, यानी कि एक तरह से जाकर के स्लिप मोड में चला जाता है, फिर दोबारा से सेटिंग करने लग जाता है, सेटिंग करके फिर दोबारा ये रेडी होता है। यानी एक पेज कॉपी करने के बाद दूसरे पेज के लिए इसको तैयार होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, जो कि फोटोकॉपी के टाइम में बहुत हमें इरिटेट करता है। ऐसा मार्केट से बहुत ज्यादा कमेंट आया है हमें जब हमने टी दो सौ बीस प्रिंटर पर हमने वीडियो बनाया था उस कंडीशन में, क्योंकि उस पर हमने उस टाइम में ध्यान नहीं दिया था। तो ये प्रॉब्लम इनके प्रिंटर में रही है। लगातार आप फोटोकॉपी करते हैं, जैसे एप्सन के अंदर जब आप टाइम उसको देंगे तब जो है वो रिलैक्स मोड में जाता है, लेकिन लगातार करते हैं, आपने फोटोकॉपी निकाला, फिर दूसरा रखा, फिर तुरंत फोटोकॉपी बटन प्रेस कर दिया, तो तुरंत जो है बीच में वो टाइमिंग नहीं देता है आपको। लेकिन ब्रदर के प्रिंटर में टी दो सौ बीस वगैरह के अंदर जो है वो टाइमिंग ले लेता है, रिलैक्स मोड में चला जाता है, फिर सेटिंग करेगा, फिर दोबारा आएगा, जो कि ये बहुत बैड फैसिलिटीज थी। अगर ब्रदर कंपनी की तरफ से कोई देख रहा है तो प्लीज ये प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कीजिए। इस मॉडल के अंदर ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट अगर हो गई है, अगर किसी के पास ये मॉडल है ब्रदर का DCP T पाँच सौ पच्चीस डब्ल्यू, अगर किसी के पास है तो प्लीज कमेंट कर दें आप, अगर ये वीडियो को देख रहे हैं तो, कि ये प्रॉब्लम है या फिर सॉर्ट आउट कर दिए हैं, क्योंकि कहीं पर भी वो मेंशन नहीं होता, ना तो कहीं पर वीडियो में भी नजर आ रही है। मेरे पास ये प्रिंटर नहीं है ताकि चेक मैं कर सकूं। किसी के पास अगर प्रिंटर है ये मॉडल तो प्लीज कमेंट में बता दें ताकि सभी लोगों को पता लग जाए। हम लोग एक दूसरे के साथ मिलकर के काम करेंगे तो ज्यादा बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा कि ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुई है या नहीं। अगर कंपनी देख रही है तो प्लीज इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करें। अगर इसमें सॉर्ट आउट हो चुकी है तो बहुत ही खुशी की बात हो सकती है, तो इससे बेहतर प्रिंटर दूसरा नहीं होगा। अगर एक कॉपी करने के बाद दोबारा जाकर के खटर पटर करता है, टाइम वेस्ट करता है, तो ये प्रिंटर बिल्कुल भी लेने लायक नहीं है, खास करके दुकानदार के लिए बिल्कुल भी नहीं है। बाकी सारे फैसिलिटीज बहुत अच्छे हैं, लेकिन लगातार अगर आठ दस कॉपी आ गए किसी कस्टमर के तो उस समय आप इस मॉडल से इरिटेट हो जाएंगे। अगर ये प्रॉब्लम हुई तो, मैं फिर कहना चाहूंगा, अगर ये प्रॉब्लम हुई तो आप कमेंट का इंतजार करें, किसी न किसी के पास अगर ये प्रिंटर होगा तो जरूर कमेंट आ जाएगा कि इसके अंदर ये प्रॉब्लम है या नहीं है, या फिर अगर कंपनी के पास है तो प्लीज आप ही कमेंट कर दें कि आपके इस मॉडल में ये प्रॉब्लम खत्म हो चुकी है। फिर ये प्रिंटर पर मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा क्योंकि बहुत ही बेहतरीन फीचर के साथ ही प्रिंटर आ रहा है। और अगर ये प्रॉब्लम है तो आप बेफिक्र होकर के जो है आप एप्सन का इको टैंक एल बत्तीस बावन ले लीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। और अगर ये प्रॉब्लम खत्म हो गई हो तो हर हाल में ब्रदर का DCP T525W बेहतर होगा, हर मामले में बेहतर होगा। बस एक ये प्रॉब्लम खत्म है, क्योंकि ट्रे से लेकर के फोटोकॉपी फैसिलिटी से लेकर के हर मामले में ब्रदर का ये मॉडल बहुत ही बेहतरीन है, सिर्फ एक वो प्रॉब्लम छोड़ करके। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन कैसा लगा प्लीज कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।